हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। इस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। Consider the situation as shown in the figure. All the surface are smooth and the string and the pulley are light. Find the mass of hanging block which will prevent the smaller block from slipping over the triangular block. तो ये जो क्वेश्चन है, जैसा हम लोगों ने last question, last, last lecture के अंदर देखा था, सिमिलर वैसा ही है, बस, अ, डायग्राम थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है, अ, mode of application of force थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। तो उस क्वेश्चन को समझना है तो देखिए यहाँ पे हमारे पास ये कैपिटल एम मास गिवन दे रखा है और इसका मास आप लोगों से पूछा गया है, find the mass of hanging block which will prevent the, तो ये इसका मास पूछा गया। अब देखिए समझिएगा, इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा कॉपी कर लेता हूँ, पहले कॉपी कर लिया और यहाँ पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखिए समझिएगा, यहाँ पे होगा क्या, ये वाला फोर्स एम जी फोर्स नीचे की ओर लगेगा, है ना, ये कैपिटल एम जी मैंने मान लिया। चलिए यहाँ पे एक टेंशन फोर्स टी लगेगा, ठीक है। अच्छा, यही टेंशन फोर्स टी यहाँ लगेगा और यहाँ पे लगेगा, और यही टेंशन फोर्स यहाँ लगेगा, ठीक है। और ये टेंशन फोर्स किसकी वजह से लग रहा है, ये एम जी फोर्स जो नीचे की ओर लग रहा है उसकी वजह से टेंशन फोर्स जनरेट होगा ये, क्योंकि चलिए ये मैंने मान लिया कि ये ए एक्सेलरेशन से ये वाला ब्लॉक नीचे की ओर मूव करेगा, तो ये वाला पूरा सिस्टम भी ए एक्सेलरेशन से आगे की ओर मूव करेगा। अब इस चीज़ को समझना है आपको, ठीक है। चलिए अब देखिए, हमने लास्ट लेक्चर के अंदर ये वाला क्वेश्चन पढ़ा है कि जब भी इस टाइप का ट्रायंगुलर ब्लॉक सिस्टम आपको क्वेश्चन में गिवन दिया गया हो और बोला गया होगा कि इसमें एक वेज जो है वो इस, ये जो ब्लॉक जो है ये वेज के रिलेटिवली स्लिप ना करे, तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग, चलिए देखते हैं। ये हमारे पास हॉरिजॉन्टल सरफेस और यहाँ पे हमारा ब्लॉक, ये स्मॉल एम मास का ब्लॉक और ये कैपिटल एम डैश ब्लॉक, ठीक है। ये टेंशन फोर्स इसको खींचेगा, ये पूरा सिस्टम आगे की ओर एक्सेलरेट करेगा, तो टी की वैल्यू जो होगी वो M dash plus small M into A होगी। एक तो एक इक्वेशन ये बनेगी, इसको मैं थोड़ा सा छोटा बना लेता हूँ, ये हो जाएगा, ठीक है। एक इक्वेशन ये, दूसरी इक्वेशन क्या होगी उस चीज़ के बारे में बात करते हैं।
दूसरी इक्वेशन, ये हमारे पास ये कैपिटल एम मास, ये टेंशन, नीचे की ओर एम जी, नीचे की ओर ए एक्सेलरेशन हो रहा है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, M G minus T is equal to M A. तो M G minus A is equal to T, ये टेंशन फोर्स लगेगा, ठीक है। अब इस चीज़ को समझना है। देखिए हमें ये पता है कि ये वाला जो ब्लॉक है, ये वाला ब्लॉक एक्सेलरेट, एक्सेलरेट इस रिलेटिवली, इस वेज के रिलेटिवली नहीं करना है। तो अब इसको क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें, देखिए ये हम ब्लॉक के ऊपर फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। ये स्मॉल एम मास, यहाँ पे एक नॉर्मल रिएक्शन फोर्स, एक M G small M G, ठीक है। तो अब इसका मैं अगर कंपोनेंट लेता हूँ तो एक कंपोनेंट इधर होगा, एक कंपोनेंट इधर हो जाएगा, और ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, 37 डिग्री, जैसे आप लोगों ने लास्ट क्वेश्चन के अंदर देखा था। ये थीटा 37 डिग्री दे रखा है यहाँ पे, तो ये भी 37 होगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा एन साइन थीटा और ये हो जाएगा एन कॉस थीटा, ठीक है। तो अब ये एन साइन थीटा इस, क्योंकि ये पूरा सिस्टम आगे की ओर ए एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है, तो ये वाला ब्लॉक भी आगे की ओर ए एक्सेलरेशन से मूव करेगा, ए एक्सेलरेशन से। तो एन साइन थीटा की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी यहाँ पे, इसको थोड़ा सा इधर लिख देता हूँ, ठीक। तो एन साइन थीटा की वैल्यू हो जाएगी मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है। और एन दूसरी इक्वेशन एन कॉस थीटा जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, एम जी के। इसकी इक्वेशन सेकेंड इक्वेशन, इसको थर्ड इक्वेशन और इसको मैंने फर्स्ट इक्वेशन बोल दिया। जब मैं इनको डिवाइड करता हूँ तो from equation second and third, जब मैं इन दोनों को इक्वेशन को डिवाइड करूँगा तो एन से एन कट जाएगा और टेन थीटा हो जाएगा ए बाय जी। तो ए की वैल्यू हो जाती है जी टेन थीटा, थीटा की वैल्यू है 37 डिग्री, तो जी और 37 की वैल्यू टेन thirty seven three by four, तो A is equal to three by four G हो जाता है। अब देखिए, अब देखिए यहाँ पे समझिएगा, ठीक है। यहाँ पे एम डैश की वैल्यू, यहाँ पे एम डैश की वैल्यू जो है वो कितनी गिवन दे रखी है, एम डैश की वैल्यू दे रखी है वो है थ्री के जी और स्मॉल एम की वैल्यू दे रखी है टू के जी। तो टी डैश टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, from equation first T is equal to M dash plus small M into A. M dash की वैल्यू जो दे रखी है वो दे रखी है थ्री प्लस ए की वैल्यू कितनी दे रखी है, ए की वैल्यू दे रखी है टू और ए एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी है थ्री बाय फोर जी, ठीक है।
थ्री बाय फोर जी। तो टी की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे five into three by four g और टेंशन की वैल्यू हो जाएगी फिफ्टीन बाय फोर जी, ये हो जाएगा टेंशन। अब इस चीज़ को समझना है हमें। अब देखिए, यही चीज़ हम लोग इस इक्वेशन के अंदर भी पुट कर सकते हैं, ठीक है, यही चीज़ हम लोग इस इक्वेशन के अंदर भी पुट कर सकते हैं। तो क्योंकि हम लोगों से मास पूछा गया है, तो T is equal to G minus A की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही थी, थ्री बाय फोर जी, और ये हमारा हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे एम आएगा। इस इक्वेशन को मैं फर्दर सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। और टेंशन की वैल्यू हमारे पास आई वही fifteen by four g, fifteen by four g. तो अब यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। एम जी मैंने कॉमन ले लिया, one minus three by four that is equal to fifteen by four g, g से जी कट गया और ये हो जाएगा M by four is equal to fifteen by four, M is equal to, ये फोर से फोर कट गया, फिफ्टीन के जी। तो ये आप लोगों से पूछा गया है कि मास ऑफ द ब्लॉक कितना होगा, तो ये हम लोगों ने सॉल्व कर दिया, ठीक है ना। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। तो ये वाला क्वेश्चन, ये एक्सेलरेशन हम लोगों ने यहाँ पे पुट करा है, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और जो बेल आइकन है उस।